यहाँ गधे कर रहे हैं कार की स्मगलिंग। दक्षिण अफ्रीका में एक अजीबोगरीब मामला सामने आया है, जब वहां की पुलिस ने गधों को लग्जरी कार नदी पार कर करके जिम्बाब्वे में तस्करी करके ले जाते हुए पकड़ा है। हालांकि तस्करी करने की ये कोशिश नाकाम कर दी गई है। दक्षिण अफ्रीका की पुलिस का कहना है कि पुलिस के हमले को देखकर कार तस्करी करने वाले संदिग्ध चोर जिम्बाब्वे की ओर फरार हो गए। पहले भी सामने आया था ऐसा वाकया, वैसे ये पहली बार नहीं है जब ऐसी कोई घटना हुई है। इससे पहले भी पिछले साल दिसंबर में डरबन शहर से चोरी करके एक कार को इसी नदी से बरामद किया गया था। इस कार को भी गधों की मदद से नदी पार ले जाया गया था। फिलहाल स्थानीय पुलिस इस मामले की जांच कर रही है। अभी तक पता नहीं चला है कि इस इनोवेटिव तरीके से कौन सा आपराधिक गिरोह कार तस्करी कर रहा है। संभव है ट्रैकिंग से बचने के लिए अपनाया ये तरीका। पुलिस अधिकारियों ने बताया कि मर्सिडीज बेंज सी सौ बीस कार लम्पोपो नदी से बरामद की गई है। घटना के बारे में जानकारी देते हुए कहा गया कि चोर नदी से वाहन को निकालने के लिए गधों का इस्तेमाल कर रहे थे। उसी दौरान पुलिस वहां पहुंच गई, जब गधों की मदद से गाड़ी को खींचकर बाहर निकाला जा रहा था। वैसे ये पक्की तौर पर ये नहीं कहा जा सकता कि चोर कार चलाकर जिम्बाब्वे क्यों नहीं ले जा रहे थे। वैसे एक अनुमान के अनुसार ये माना जा रहा है कि क्योंकि अब आधुनिक वाहनों में ट्रैकिंग उपकरण लगा होता है और अगर उसे स्टार्ट किया जाए तो सैटेलाइट की मदद से कार को ट्रैक किया जा सकता है। इसी से बचने के लिए गधों की मदद ली जा रही है।